हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं हूं Sunita, viral recipe check channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे गर्मियों का स्पेशल mango shake. अब गर्मियां शुरू हो गई है और बाज़ार में आम भी आना शुरू हो गया, तो इसलिए टेस्टी tasty mango shake तो बनता है। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। mango shake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बड़ा एक आम लिया है। अब बाज़ार में बड़े बड़े आम आ रहे हैं, तो अब हम सबसे पहले इसे छील कर तैयार कर लेंगे। इसके ऊपर वाला छिलका है वो हम हटा देंगे। तो हमने आम को अच्छे से छील कर तैयार कर लिया है। अब हम मिक्सी जार लेंगे और इसमें छोटे छोटे टुकड़े करके डाल देंगे। इसमें छोटे छोटे टुकड़े करके डालेंगे क्योंकि इससे क्या होगा कि यह आसानी से मिक्सी के अंदर पिस जाएगा। तो इसी तरह से हमें इसके छोटे छोटे टुकड़े कर देंगे। गर्मियों में आमरस पीने का अलग ही मज़ा होता है। तो अब बाज़ार में आम आना शुरू हो गए हैं, तो हम आम की बहुत सारी रेसिपी ट्राई करते हैं। इस सबसे पहले हमारा mango shake का नंबर आता है। तो mango shake हमें पीने में अगर ठंडा ठंडा mango shake गर्मी में मिल जाए तो और हमें क्या चाहिए। तो अब हमने सारे इसका सारा आम का पल्प निकाल लिया है और इसे मिक्सी जार में डाल लिया है। अब इसी मग में हम चीनी चीनी डाल लेंगे। जितनी चीनी आप लेना चाहें उतनी ले लें। मैंने यहाँ पर लगभग ढाई सौ ग्राम के लगभग चीनी ली है। चीनी के बाद अब हम इसमें आधा लीटर के करीब दूध डाल देंगे। दूध डालने के बाद अब हम इसमें थोड़ी सी आइस क्यूब डाल देंगे क्योंकि mango shake हमें ठंडा ही अच्छा लगता है। तो इसमें आइस क्यूब डाल लीजिए या ढेर सारी बर्फ़ डाल लीजिए। मैंने यहाँ पर आइस क्यूब डाल ली है। अब ढक्कन लगाकर इसे अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डाल देंगे जो अच्छे से ये बिल्कुल गाढ़ा हमारा mango shake बनकर तैयार हो जाएगा। तो अब हम मिक्सी चलाकर इसे अच्छे से इसका mango shake बना लेंगे। तो यह हमारा टेस्टी सा mango shake बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे गिलासों में सर्व कर लेंगे। सबसे पहले हम गिलास में आइस क्यूब डालेंगे क्योंकि mango shake जितना ही ठंडा होगा उतना ही अच्छा लगेगा। तो आइस क्यूब डाल लेंगे। अब हम इसके अंदर जो हमने mango shake बना कर रखा था वो डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें बादाम काजू डाल सकते हैं, लेकिन mango shake सीधा ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हमने गिलास से भर लेंगे और थोड़े से mango मैंने काट कर अलग रखा था जो इसके ऊपर गार्निश कर देंगे। इसके ऊपर गार्निश कर देंगे। जब आप पियेंगे तो एक अच्छी सी बाइट आएगी। तो ये हमारा टेस्टी सा यमी सा mango shake बिल्कुल बनकर तैयार है।
तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके चाहे मैं पीकर बताती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और यमी बना है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी mango shake जल्दी मिनटों में बनाकर तैयार करें तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.